Hello students, welcome to this channel. So इस वीडियो के अंदर हम ऑर्गेनिक Chemistry के काफ़ी सारे रिएक्शंस को क्या करने वाले हैं, रिवाइज करने वाले हैं, जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे किसी भी पीजीटी एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, आप htet PGT की प्रेपरेशन कर रहे हो, मास्टर कैडर की प्रेपरेशन कर रहे हो, जितने भी टीचिंग एग्जाम्स हैं और उनमें Chemistry आती है, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल आपके लिए रहने वाला है। तो देखो, इसमें हम दो क्वेश्चंस को कवर करेंगे, बट दो क्वेश्चंस के थ्रू ही हम क्या करेंगे, थर्टी रिएक्शंस को रिवाइज करेंगे। पूरी तीस रिएक्शन को हम रिवाइज करने वाले हैं दो क्वेश्चंस के थ्रू। ये पहला छोटा सा क्वेश्चन है, आप लोग की स्क्रीन के सामने है। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आपने खुद से ट्राई करना है। तो इससे क्या होगा, आपकी सात रिएक्शंस अभी रिवाइज हो जाएंगी। ठीक है ना, सात रिएक्शन पहले क्वेश्चन के थ्रू ही आपकी रिवाइज होने वाली है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से कोई भी पार्ट डायरेक्टली आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आप लोग एक बार ट्राई कर लो अपने एंड पे, because इस टाइप की क्वेश्चन से क्या होगा, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो अलग लेवल पे क्या हो जाएगा, बिल्डअप हो जाएगा। चलो ट्राई करो स्टूडेंट्स पहले क्वेश्चन को। चलो स्टार्ट करते हैं। I hope आप लोगों ने अपने एंड पे ट्राई किया होगा। तो देखो, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हमने एक अल्काइन की रिएक्शन, इथाइन की रिएक्शन करवाई है। किसके साथ करवाई है, रेड हॉट कॉपर के साथ। तो मैं आपको बता दूं स्टूडेंट्स, जब भी हम इथाइन की रिएक्शन रेड हॉट कॉपर से करवाते हैं तो यहाँ पे एरोमेटाइजेशन रिएक्शन होता है और जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है हमारे पास वो होता है बेंजीन। ठीक है, बेसिकली हम अल्काइन के तीन मोल्स लेके चलते हैं और ये बहुत ही फेमस रिएक्शन होता है। रेड हॉट कॉपर की प्रेजेंस में अल्काइन से क्या बन जाता है हमारे पास, बेंजीन बन जाता है। और कौन सी रिएक्शन है, देखो अगर हमने अल्काइन लिया सिंपल, अगर हमने अल्काइन लिया सिंपल, देखो ऐसा, और इसकी रिएक्शन रेड हॉट कॉपर के साथ करवाई तो हमारे पास बनता है बेंजीन। बेसिकली हम क्या लेके चलते हैं, तीन मोल्स लेके चलते हैं इथाइन के। बट अगर हमने कुछ इस तरह का कंपाउंड ले लिया, C H three C triple bond C H, propyne type का, और उसकी भी सेम रिएक्शन करवाई रेड हॉट कॉपर के साथ, तब इस केस में जो कंपाउंड बनता है वो कुछ इस टाइप का होता है। और इस टाइप के कंपाउंड को हम बोलते हैं क्या, मैसेटाइलिन। इसको क्या बोलते हैं हम, मैसेटाइलिन। तो दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन आप लोग को यहाँ पे आ चुकी होंगी। ठीक है, अगर हम इथाइन का रेड हॉट कॉपर के साथ करवाते हैं बेंजीन, प्रोपाइन का करवाते हैं तो मैसेटाइलिन क्या बनता है हमारे पास, प्रोडक्ट बनता है। उसके बाद देखो हमने जो नेक्स्ट रिएक्शन करवाई है, इस रिएक्शन को हम बोलते हैं क्या, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे जो C H three C L alkyl halide वाला पार्ट होता है, इसमें हम आर एक्स होता है, आर एक्स टाइप पे लिख सकते हैं, तो आर के ऊपर पॉजिटिव बन जाता है, मतलब यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी एच थ्री पॉजिटिव बन जाएगा। यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी एच थ्री पॉजिटिव बन जाएगा, जो कि बेंजीन रिंग के साथ जाके अटैच हो जाएगा।
तो जो बी प्रोडक्ट होगा हमारे पास वो हो जाएगा टॉलिन। ये बी प्रोडक्ट का नाम क्या हो जाएगा, टॉलिन हो जाएगा, बिकॉज जो C H three positive electrophile बना था वो बेंजीन रिंग के साथ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को शो कर देगा। उसके बाद देखो, मैंने आप लोग को पढ़ाई भी हुई है पहले यूट्यूब पे, ये आप लोग को पता होगा, जब भी हम के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करवाते हैं और हमारे पास अल्फा कार्बन होता है, जब बेंजाइलिक हाइड्रोजन होता है तो ऊपर वाला पूरा ग्रुप क्या कर जाता है, ऑक्सीडाइज कर जाता है। तो ये रिएक्शन सभी स्टूडेंट्स को याद होगी। तो ऊपर वाला पूरा ग्रुप ऑक्सीडाइज होके इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। मैंने आपको क्या बताया था कि अगर इस कार्बन के ऊपर बेंजीन के साथ वाला कार्बन क्या होता है, बेंजाइलिक कार्बन, अगर उसके ऊपर एक भी हाइड्रोजन प्रेजेंट हो तो पूरा ग्रुप ऑक्सीडाइज हो जाता है किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में, और ये फाइनली क्या बन गया हमारे पास, बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है, बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है। इस कंपाउंड को हम क्या बोलते थे, टॉलिन बोलते थे। इसको हम क्या बोलते थे, बेंजीन बोलते थे। अब देखो बेंजोइक एसिड बन गया हमारे पास। अब बेंजोइन का रिएक्शन हमने करवाया S O C L two के साथ, ठीक है। S O C L two के साथ क्या होता है, जो ओ एच होता है ओ एच हटता है, उसकी जगह सी एल लगता है। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ इस तरह का कंपाउंड बन गया, C double bond O C L, जिसको हम बोलते हैं बेंजोइल क्लोराइड। इसको हम क्या बोलते हैं, बेंजोइल क्लोराइड। तो जो फोर्थ प्रोडक्ट है हमारा वो क्या बन चुका है, बेंजोइल क्लोराइड बन चुका है। आई होप आप लोग को यहाँ तक आप लोग क्वेश्चन सही कर रहे होंगे और आपके जो आंसर्स है वो करेक्ट आ रहे होंगे। नेक्स्ट देखो हमारे पास बेंजोइल क्लोराइड का reaction H two platinum barium sulphate के साथ। अब इस रिएक्शन का नाम क्या होता है हमारे पास, रोजनमंड रिडक्शन, ठीक है, रोजनमंड रिडक्शन होता है इस रिएक्शन का नाम। इसमें जो एसिड क्लोराइड है वो रिड्यूस हो जाता है हमारे पास एल्डिहाइड के अंदर, मतलब यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो जाता है, बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाता है बेंजल्डिहाइड का। इस रिएक्शन का नाम होता है हमारे पास रोजनमंड रिडक्शन। रोजनमंड में होता क्या है बेसिकली, रोजनमंड में हमारे पास कोई एसिड क्लोराइड होता है, उसकी रिएक्शन हम करवाते हैं H two platinum and barium sulphate के साथ, और जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है हमारे पास वो एक एल्डिहाइड होता है। तो यहाँ तक हमारी पाँच रिएक्शंस कवर हो चुकी हैं। अब एल्डिहाइड की रिएक्शन मैंने करवाई है हाइड्राजीन इन बेसिक मीडियम, तो इस रिएक्शन का नाम होता है स्टूडेंट्स वुल्फ किश्नर रिडक्शन। इस रिएक्शन का नाम क्या होता है हमारे पास, वुल्फ किश्नर रिडक्शन। तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन में क्या होता है, C double bond O, double bond O की जगह क्या लग जाता है, एच टू। मतलब यहाँ पे क्या होता है, अगर ये सी डबल बॉन्ड ओ है तो इसकी जगह पे क्या लग जाएगा, एच एच लग जाएगा, मतलब अल्केन का क्या हो जाता है फॉर्मेशन। दो रिएक्शन पढ़ते हैं, एक होती है हाइड्राजीन इन बेसिक मीडियम और हीट कर देते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, वुल्फ किश्नर रिडक्शन। और दूसरी होती है हमारे पास concentrated H C L plus zinc amalgam, इसको हम बोलते हैं क्या, क्लेमेंसन रिडक्शन। दोनों के प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, ऑलमोस्ट सेम होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, क्लेमेंसन रिडक्शन। तो जो फाइनली प्रोडक्ट बनेगा सी डबल बॉन्ड ओ का रिडक्शन हो जाएगा किसमें, सी एच थ्री के अंदर। क्लियर है? तो इस तरह का टॉलिन हमारे पास क्या बन जाएगा, फिर से प्रोडक्ट बन जाएगा। अब टोलिन की हमने क्या करवा दी, ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन में क्या होता है, एक एच हटाएंगे बी आर लगाएंगे, एक एच हटाएंगे बी आर लगाएंगे, तो जो फाइनली प्रोडक्ट बन जाएगा वो कुछ इस टाइप का हमें दिखाई देगा। जो ब्रोमिनेशन होती है अल्केन्स की रिएक्शन होती है, एक हाइड्रोजन हटाते हैं उसकी जगह ब्रोमीन लगाते हैं। तो ये थी हमारी पहली सात रिएक्शन। I hope आप लोग के सात में से काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं जो सही हुए होंगे, और जिनके स्टूडेंट्स ने पहली बार पढ़ी हैं उनको ये वाली रिएक्शंस भी प्रॉपर वे में समझ आ चुकी होंगी। चलो, पहला तो इजी क्वेश्चन था जिसमें सात पार्ट्स थे, बट जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा उसमें टोटल हमने सॉल्व करने हैं ट्वेंटी सेवन पार्ट्स। ठीक है, जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा उसमें हमने टोटल सत्ताईस पार्ट को सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट्स क्या आप लोग रेडी हैं, जिसमें हम पूरी ऑर्गेनिक Chemistry को काफ़ी सारे रिएक्शंस को क्या करने वाले हैं, रिवाइज करने वाले हैं। ये काफ़ी सारी रिएक्शंस को हम क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। चलो क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करते हैं। पहले एक अल्केन दिया है हमने, मतलब इथेन दिया है। इथेन की रिएक्शन हमने करवाई है किसके साथ, क्लोरीन एच न्यू के साथ, प्रोडक्ट ए बना, फिर अल्कोहलिक क्यू एच के साथ प्रोडक्ट टू बना, फिर ओजोनोलिसिस करवाया, प्रोडक्ट थ्री बना। ये पहले तीन क्वेश्चन तो आप सॉल्व कर सकते हो, करो एक बार ट्राई। I hope आप लोगों ने ट्राई किए होंगे पहले कुछ पार्ट्स। तो देखो पहले हमारे पास क्लोरीनेशन रिएक्शन है, ठीक है, एच हटेगा क्लोरीन लगेगा, तो simple C H three C H two C L का क्या हो जाएगा, फॉर्मेशन हो जाएगा। उसके बाद देखो स्टूडेंट्स, हमने जो नेक्स्ट रिएक्शन करवाया वन वाले प्रोडक्ट का अल्कोहलिक क्यू एच के साथ करवाया। तो मैं आपको बता दूं, अगर हमारे पास कोई अल्काइल क्लोराइड हो और उसकी रिएक्शन अगर हम अल्कोहलिक क्यू एच के साथ करवाते हैं तो होता है हमारे पास एलिमिनेशन रिएक्शन। तो क्या होता है हमारे पास, एलिमिनेशन रिएक्शन होता है। अगर हम इसका रिएक्शन करवाएं एक्वस क्यू एच के साथ तो हमारे पास सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। तो अल्कोहलिक और एक्वस वर्ड से ही रिएक्शन में क्या आ जाता है, डिफरेंस आ जाता है। तो जब अल्कोहलिक में एलिमिनेशन होगा तो ये वाली पोजीशन को हम बोलते हैं अल्फा पोजीशन, जिसके साथ हैलोजन अटैच है, साथ वाले को बीटा बोलते हैं। अल्फा से क्लोरीन जाता है, बीटा से एच जाता है, तो हमारे पास फाइनली एल्कीन क्या बन जाता है, प्रोडक्ट बन जाता है। इस रिएक्शन को हम बोलते हैं क्या, डीहाइड्रोहेलोजनेशन। इसको हम क्या बोलते हैं, डीहाइड्रोहेलोजनेशन।
अगर हमारे पास एक्वस क्यू एच दिया होता तो हम करवा देते सब्सटीट्यूशन, तो सी एल की जगह क्या लग जाता, ओ एच लग जाता। तो इस रिएक्शन को हम क्या बोलते, सब्सटीट्यूशन बोलते। बट अब हम देखो अल्कोहलिक क्यू एच दिया हुआ है, अल्कोहलिक क्यू एच दिया हुआ है, it means हमारे पास क्या बनेगा, ठीक है, सब्सटीट्यूट एलिमिनेशन प्रोडक्ट बनेगा। इस केस में हमारे पास एलिमिनेशन प्रोडक्ट बनेगा और जो फाइनली क्या बन जाएगा, एक एल्कीन बन जाएगा। तो जो प्रोडक्ट नंबर टू होगा वो हमारा हो जाएगा एल्कीन। अब एल्कीन की हमने करवाई है ओजोनोलिसिस, ठीक है, एल्कीन की क्या करवाई है, ओजोनोलिसिस। तो एल्कीन की ओजोनोलिसिस कैसे करवाएंगे, ये ओजोनोलिसिस करवाई है इसकी। तो हमने ओजोनोलिसिस में कैसे करना होता है, ये डबल बॉन्ड ब्रेक करना होता है, इस कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड ओ, इस कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड ओ, तो बनेगा क्या, H C double bond O H. इसकी दो यूनिट्स हमारे पास क्या हो जाएंगी, फॉर्म हो जाएंगी। तो दो यूनिट्स किसके बन जाएंगे, फॉर्मेल्डिहाइड के बन जाएंगे। तो जो फाइनली थर्ड प्रोडक्ट होगा हमारा वो हो जाएगा फॉर्मेल्डिहाइड। अब फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन हमने करवाई है, एल्डिहाइड या कीटोन की reaction zinc amalgam and concentrated H C L के साथ। तो ये कौन सी रिएक्शन होगी स्टूडेंट्स, ये होगी हमारे पास क्लेमेंसन रिडक्शन। ये कौन सी रिएक्शन होगी हमारे पास, क्लेमेंसन रिडक्शन। तो जिसमें C double bond O, double bond O हट के क्या लग जाएंगे, दो एच, मतलब जो प्रोडक्ट नंबर फोर होगा वो हमारे पास मीथेन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, जो प्रोडक्ट नंबर फोर होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा, C H four. I hope आप लोग को यहाँ तक रिएक्शंस क्लियर हो रही होंगी। उसके बाद मीथेन का हमने क्या करवाया है, क्लोरिनेशन करवाया है। क्लोरिनेशन में क्या होता है, हाइड्रोजन हटता है और उसकी जगह पे सी एल लगता है, बिल्कुल ईजी। तो यहाँ पे प्रोडक्ट नंबर फाइव क्या बन जाएगा, C H three C L. अब देखो प्रोडक्ट नंबर छः के लिए क्या किया है हमने, अल्काइल क्लोराइड के सामने साइनाइड लेके आए के सी एन। तो के सी एन में क्या आएगा, सी एन माइनस आएगा, जो इस कार्बन के ऊपर अटैक करेगा, सी एल को बाहर कर देगा। मतलब यहाँ पे कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी स्टूडेंट्स। तो जो प्रोडक्ट बनेगा C H three C triple bond N, मतलब सी एल की जगह क्या लग गया हमारे पास, साइनाइड लग गया। तो ये प्रोडक्ट नंबर क्या हो गया हमारा, ये हो गया, ये प्रोडक्ट नंबर पाँच था। I hope आप लोग को प्रोडक्ट नंबर छः तक तो रिएक्शन समझ आ चुकी होंगी। अब जो प्रोडक्ट नंबर छः है साइनाइड, इसका पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाया। जब भी हम साइनाइड का पार्शियल हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हमारे पास अमाइड का फॉर्मेशन होता है। तो हमारे पास किसका फॉर्मेशन होता है, अमाइड का फॉर्मेशन हो जाता है। दो कार्बन का हमारे पास क्या बन गया, अमाइड बन गया। तो ये बन जाएगा हमारे पास प्रोडक्ट नंबर सेवन। देखो मैं बता देता हूँ कैसे करवानी होती है हाइड्रोलिसिस। अगर हमारे पास साइनाइड है, अगर इसकी हम हाइड्रोलिसिस करवाएं कंप्लीट तो बनता है हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर हमारे पास साइनाइड है और इसकी हाइड्रोलिसिस करवाएं पार्शियल, तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस से हमारे पास अमाइड का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है।
तो पार्शियल हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, अमाइड। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, ये, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो यहाँ पे हमारे पास किसका फॉर्मेशन हो गया, अमाइड का फॉर्मेशन हो चुका है। ये हम प्रोडक्ट नंबर सेवन तक पहुँच चुके हैं। अब प्रोडक्ट नंबर सेवन की रिएक्शन हमने करवाई है ये फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड के साथ, पी टू ओ फाइव के साथ। जो पी टू ओ फाइव होता है एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है। ये क्या होता है हमारे पास, एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट, मतलब इसका काम होता है पानी को अब्जॉर्ब करना, ठीक है, पानी निकाल देगा। तो यहाँ से ओ चला जाता है, मैं बताता हूँ आपको कैसे होती है ये reaction. C H three C double bond O N S two है, इसकी रिएक्शन हमने करवाई पी टू ओ फाइव के साथ हीटिंग कंडीशन में। तो यहाँ पे होता क्या है, यहाँ से ऑक्सीजन और यहाँ से एच, ये कार्बन के दो बॉन्ड टूट गए और नाइट्रोजन का एक, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ट्रिपल बॉन्ड बन जाता है कार्बन और नाइट्रोजन में। बेसिकली इस रिएक्शन में हो क्या रहा है, डिहाइड्रेशन हो रहा है। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट नंबर एट है वो क्या बन जाएगा हमारे पास, फिर से साइनाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। पहले हमने साइनाइड में पानी डाला था, अब साइनाइड से पानी क्या कर दिया, निकाल दिया, सॉरी अमाइड से पानी निकाल दिया, तो क्या बन गया, साइनाइड। तो प्रोडक्ट नंबर एट क्या बन चुका है हमारे पास, साइनाइड बन चुका है। उसके बाद देखो जो प्रोडक्ट एट बना था हमारा साइनाइड, इसकी हमने हाइड्रोलिसिस करवा दी है। अब हमने कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करवाई है। देखो पहले क्या करवाया था, प्रोडक्ट नंबर छः से सेवन तक हमने पार्शियल हाइड्रोलिसिस करवाया था, तो अमाइड बनाया था, क्योंकि पार्शियल क्लियर वर्ड हमें मेंशन था। अब देखो प्रोडक्ट नंबर एट का हमने हाइड्रोलिसिस करवाया, कहीं पे भी पार्शियल वर्ड मेंशन नहीं है, तो हम कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करवाएंगे। तो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस से क्या बनेगा बताओ स्टूडेंट्स, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस से बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। कंप्लीट हाइड्रोलिसिस से क्या बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा हमारा प्रोडक्ट नंबर नाइन। अब प्रोडक्ट नंबर नाइन की रिएक्शन हमने करवाई है N A O H plus calcium oxide के साथ। इसको हम बोलते हैं क्या, सोडा लाइम। इसको हम क्या बोलते हैं, इस मिक्सचर को सोडा लाइम बोलते हैं। और इस रिएक्शन का नाम होता है सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन। इस रिएक्शन का नाम क्या होता है, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन। तो इस रिएक्शन में हमने करना क्या होता है, यहाँ से सी ओ टू निकाल लेनी होती है, यहाँ से सी ओ टू, देखो ऐसे करना होता है, C H three C double bond O O H. तो यहाँ से हमने क्या करनी होती है, सी ओ टू निकालनी होती है। तो बच जाए क्या जाएगा, सी एच थ्री एच, मतलब यहाँ पे हमारे पास किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, मीथेन का फॉर्मेशन हो जाएगा, plus C O two gas क्या हो जाएगी, रिलीज हो जाएगी। तो जो प्रोडक्ट नंबर टेन है वो क्या बन जाएगा हमारे पास, मीथेन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इस रिएक्शन का नाम क्या होता है, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन।
अब इसके बाद देखो फिर से क्लोरिनेशन करवा दिया, ये तो हमें टिप्स पे आ चुका है कि एक एच हटेगा और सी एल लग जाएगा। तो प्रोडक्ट नंबर इलेवन क्या हो गया हमारे पास, C H three C L, ठीक है, यही हो गया हमारे पास इलेवन नंबर प्रोडक्ट। अब देखो जो इलेवन नंबर प्रोडक्ट बना है हमारा C H three C L, इसकी रिएक्शन बेंजीन और A L C L three की प्रेजेंस में करवाई है, तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन। ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे जो फाइनली प्रोडक्ट बनेगा वो बेंजीन के ऊपर क्या लग जाएगा, सी एच थ्री ग्रुप लग जाएगा। बेंजीन के ऊपर क्या लग जाएगा, सी एच थ्री ग्रुप लग जाएगा। तो it means किसका फॉर्मेशन हो गया, प्रोडक्ट नंबर ट्वेल्व में टॉलिन का हमारे पास फॉर्मेशन हो चुका है। अब उसके बाद देखो हमने करवाई strong oxidising, K M N O four के साथ हीट करवाया, तो ऊपर वाला पूरा ग्रुप ऑक्सीडाइज करके क्या बन जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो हमारे पास प्रोडक्ट नंबर थर्टीन है वो क्या बन जाएगा, बेंजोइक एसिड बन जाएगा। अब जो बेंजोइक एसिड है उसको हमने अमोनिया की प्रेजेंस में हीट किया है, तो इसकी रिएक्शन मैं आपको बताता हूँ कैसे होती है। जैसे हम क्या करते हैं, ये बेंजोइक एसिड होता है, इसको अमोनिया के साथ हीट करते हैं, तो जो ओ एच होता है हटता है, उसकी जगह एन एच टू लग जाता है। ओ एच हटता है उसकी जगह क्या लग जाता है, एन एच टू लग जाता है, मतलब अमाइड का क्या हो जाता है, फॉर्मेशन हो जाता है। तो जो हमारे पास फोर्टीन्थ प्रोडक्ट बनेगा वो क्या हो जाएगा, बेंजामाइड हो जाएगा। ये फोर्टीन्थ प्रोडक्ट क्या बन जाएगा हमारे पास, बेंजामाइड, कुछ इस तरह से। ठीक है, फोर्टीन्थ प्रोडक्ट क्या बन जाएगा हमारे पास, बेंजामाइड बन जाएगा। उसके बाद देखो बेंजामाइड की हमने क्या करवाई है, रिडक्शन करवाई है। रिडक्शन के लिए क्या यूज़ किया हमने, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को। तो रिडक्शन किस में हो जाएगा, अमाइड का। अमाइड का रिडक्शन हो जाएगा अमीन में, मतलब यहाँ पे बन जाएगा C H two N H two का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, C H two N H two का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसके बाद देखो next students, N A N O two plus H C L के साथ कौन सी रिएक्शन होती है। जिन स्टूडेंट्स ने मेरा अमीन्स का लेक्चर पढ़ा है उनको पता है ये डाई एजोटाइजेशन रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है स्टूडेंट्स, ये डाई एजोटाइजेशन रिएक्शन। इसमें क्या होता है हमारे पास, पहले तो डाइजोनियम सॉल्ट बनता है, ये वाला C H two N two positive, ठीक है, एन एच टू हटता है उसकी जगह डाइजोनियम सॉल्ट बनता है। अगर रिएक्शन में कुछ और ना दिया हो तो एन टू प्लस हटता है उसकी जगह ओ एच लग जाता है। तो यहाँ पे जो सिक्सटीन्थ प्रोडक्ट है हमारा वो क्या बन जाएगा, बेंजाइल अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा, सी एच टू ओ एच।
सभी को क्या ये बात समझ आई कि जो हमारे पास सिक्सटीन प्रोडक्ट है वो बन जाएगा बेंजाइल अल्कोहल। उसके बाद पीसीसी, पीसीसी क्या होता है? एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो किसको ऑक्सीडाइज करता है? ये जो पीसीसी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है जो ऑक्सीडाइज करता है अल्कोहल को, किसके अंदर? एल्डिहाइड के अंदर, ठीक है ना। किसके अंदर ऑक्सीडाइज करता है? एल्डिहाइड के अंदर। तो यहाँ पे हमारे पास किसका फॉर्मेशन हो चुका है? बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो चुका है। इसको हटा लो आप, ये वाला प्रोडक्ट नहीं बनेगा। ये एक और हमने पीसीसी के साथ करवा दी, तो उसके बाद जो हमारा प्रोडक्ट है वो क्या बन गया? बेंजल्डिहाइड। अब बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन हमने किसके साथ करवानी है? कंसंट्रेटेड बेस के साथ। ये जो बेंजल्डिहाइड बना हमारा, उसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है हमने? कंसंट्रेटेड बेस के साथ। अब कंसंट्रेटेड बेस के साथ बेंजल्डिहाइड की कौन सी रिएक्शन है? कैनिजारो रिएक्शन है स्टूडेंट्स। आप लोगों ने जिन्होंने मेरा नेम रिएक्शन का सेशन पढ़ा था वहाँ पे मैंने करवा रखी है। तो कैनिजारो रिएक्शन के प्रोडक्ट्स क्या होते हैं? एक यूनिट का ऑक्सीडेशन हो जाता है और एक यूनिट का हमारे पास क्या हो जाता है? रिडक्शन हो जाता है। तो इस तरह के हमारे पास क्या बनेंगे? दो प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, ठीक है। एक यूनिट का हमने क्या करवा दिया? बेंजल्डिहाइड की एक यूनिट का रिडक्शन करवा दिया, एक का क्या करवा दिया? ऑक्सीडेशन। तो इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? कैनिजारो रिएक्शन बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम? कैनिजारो रिएक्शन। अब उसके बाद देखो जो कैनिजारो में नाइनटीन्थ प्रोडक्ट बना हमारा, ये नाइनटीन्थ प्रोडक्ट है, इसकी रिएक्शन हमने के एम एन ओ फोर के साथ करवाई। के एम एन ओ फोर क्या होता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। देखो हमारे पास नाइनटीन्थ में दो प्रोडक्ट्स बने, एक तो ये वाला प्रोडक्ट बन गया, एक तो ये वाला प्रोडक्ट बन गया, दूसरा ये वाला प्रोडक्ट बन गया। उसके बाद हमने क्या करवाया? के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करवाया इनका। तो ये वाला स्पीशीज तो ऑलरेडी ऑक्सीडाइज फॉर्म में है ना, क्योंकि ऑलरेडी मोस्ट ऑक्सीडाइज है, तो ये वाला रिएक्ट करेगा, ठीक है। ये वाला क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो नाइनटीन्थ प्रोडक्ट जो ये वाला था हमारा बेंजाइल अल्कोहल, वही ऑक्सीडाइज हो सकता है। तो ऑक्सीडाइज होगा किसमें? ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा किसमें? कार्बोक्सिलिक एसिड में। ये लो ट्वेंटीथ प्रोडक्ट क्या बन गया हमारे पास? कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है। उसके बाद फिर से अमोनिया के साथ हीट, तो फिर हमें रिएक्शन याद है, कौन सी रिएक्शन है ये? ओ एच हटता था, एन एच टू लगता था, अमाइड का फॉर्मेशन। अब अमाइड की रिएक्शन ब्रोमीन बेस के साथ करवाई गई है। ये अमाइड की रिएक्शन ब्रोमीन बेस के साथ करवाई गई है। इस रिएक्शन को हम बोलते हैं H B D reaction. H B D का क्या मतलब होता है? हैप्पी बर्थडे रिएक्शन। नहीं, हैप्पी बर्थडे नहीं, इसको हम बोलते हैं हॉफमैन ब्रोमामाइड।
डिग्रेडेशन रिएक्शन, ये हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। तो इसमें करते क्या थे, एक कार्बन कम कर देते थे, यहाँ से सी डबल बॉन्ड ओ को गायब करके जो प्रोडक्ट बनता था हमारे पास वो बन जाएगा एन एच टू। मतलब यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो गया, एनिलीन का फॉर्मेशन हो चुका है। सी डबल बॉन्ड हटाया, एन एच टू लगाया, क्लियर है। उसके बाद N N two plus H C L और हीट कर दिया तो ये फिर से डाइजोनियम सॉल्ट बनता है, ठीक है ना, डाइजोनियम सॉल्ट बनता है, डाई आइजोटाइजेशन रिएक्शन है। एन टू प्लस हटता है, उसकी जगह क्या लग जाता है, ओ एच लग जाता है। तो यहाँ पे जो ट्वेंटी थर्ड प्रोडक्ट बन गया हमारा वो हो गया फिनोल। ये ट्वेंटी थर्ड प्रोडक्ट क्या बन गया स्टूडेंट्स हमारा, फिनोल बन गया। देखो अमीन्स की रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो ट्वेंटी थर्ड प्रोडक्ट तक आ चुके हैं हम। उसके बाद देखो ट्वेंटी थर्ड यहाँ पे हमारा ट्वेंटी थर्ड बन चुका है हमारा फिनोल। अब फिनोल की रिएक्शन हमने करवाई है N O H plus C O two के साथ, इसको हम बोलते हैं कॉल्बे रिएक्शन, ठीक है। इसको कौन सी रिएक्शन बोलते हैं, कॉल्बे रिएक्शन। जब फिनोल की रिएक्शन हम पहले बेस के साथ करवाते हैं, फिर सी ओ टू के साथ करवाते हैं और फिर हाइड्रोलिसिस कर देते हैं, तो प्रोडक्ट क्या होता है, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन पे C double bond O O H group लग जाता है। इस रिएक्शन का नाम होता है कॉल्बे रिएक्शन, कॉल्बे शीमट बोल देते हैं इसको। और इस प्रोडक्ट का नाम क्या होता है, सैलिसिलिक एसिड होता है, सैलिसिलिक एसिड। तो मतलब जो नेक्स्ट रिएक्शन करवाई गई है, ठीक है, इसके साथ H plus भी ले लो, ठीक है, ये है हमारे पास फिनोल की रिएक्शन, जिससे क्या बनता है, सैलिसिलिक एसिड बनता है। तो यहाँ पे किसका फॉर्मेशन हो गया हमारे पास, सैलिसिलिक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है, सैलिसिलिक एसिड। उसके बाद देखो स्टूडेंट्स, हमने इसका रिएक्शन करवाया एन ओ एच और सी ओ के साथ, ये फिर से क्या आ गया, सोडा लाइम आ गया। ये फिर से क्या आ गया हमारे पास, सोडा लाइम। तो इस रिएक्शन का नाम क्या हो जाएगा, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, सी ओ टू, यहाँ से हमारे पास सी ओ टू निकल जाएगा, तो बचेगा क्या, फिर से फिनोल बन जाएगा। तो ट्वेंटी फिफ्थ प्रोडक्ट कौन सा बन जाएगा, फिर से हमारे पास फिनोल का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ट्वेंटी फिफ्थ प्रोडक्ट क्या बनेगा हमारे पास, फिनोल का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये दो प्रोडक्ट्स बचे हैं, एक और ट्राई करो अपने एंड पे, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन्थ प्रोडक्ट को बनाने की आप अपने एंड पे कोशिश करो। तो देखो ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स क्या बनेगा, बहुत ही फेमस रिएक्शन है। रिएक्शन का नाम क्या है, रीमन टीमन रिएक्शन, जिसको हम शॉर्ट में आर टी आर बोल देते हैं, रीमन टीमन रिएक्शन।
रीमन टीमन रिएक्शन में क्या होता है, जब हम फिनोल की रिएक्शन करवाते हैं क्लोरोफॉर्म और बेस के साथ, तो जो फाइनली प्रोडक्ट बनता है हमारे पास वो क्या हो जाता है, सैलिसिल्डिहाइड बन जाता है। ठीक है, जो फाइनली प्रोडक्ट बनता है हमारे पास कुछ सैलिसिल्डिहाइड बन जाता है। तो जो नेक्स्ट प्रोडक्ट होगा ट्वेंटी सिक्स नंबर, वो बन जाएगा हमारे पास फिनोल और इसकी ऑर्थो पोजीशन पे एल्डिहाइड ग्रुप लग जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सैलिसिल्डिहाइड। इसको हम क्या बोलते हैं, सैलिसिल्डिहाइड। अब इसकी रिएक्शन करवाइए जिंक डस्ट के साथ। जिंक डस्ट के साथ क्या होता है, फिनोलिक ग्रुप का ऑक्सीडेशन, सॉरी फिनोलिक ग्रुप का रिडक्शन हो जाता है, मतलब यहाँ से ओ एच हट जाता है। तो जो ट्वेंटी सेवन्थ प्रोडक्ट है वो क्या बन जाएगा हमारे पास, बेंजल्डिहाइड बन जाएगा। आप लोगों ने पढ़ी होगी रिएक्शन, जब हम फिनोल की रिएक्शन करवाते हैं जिंक डस्ट के साथ, तो जो ओ एच हटता है किस में कन्वर्ट हो जाता है, बेंजीन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ से भी हमने ओ एच को हटाया, फिर क्या कर दिया, यहाँ पे जो प्रोडक्ट बना ट्वेंटी सेवन, इसको हम बोलते हैं बेंजल्डिहाइड। तो देखो कितनी रिएक्शन हमने इस क्वेश्चन के थ्रू क्या कर दिया, कवर कर दिया। तो काफ़ी टाइम लगता है इस टाइप के क्वेश्चंस बनाने को। I hope आप लोग को ये वाला क्वेश्चन समझ आया होगा। ठीक है, देखो कितनी रिएक्शन मैंने, कितनी नेम्ड रिएक्शंस को कवर किया है यहाँ पे, ठीक है ना। तो इस टाइप के मैं आपके लिए दो तीन सेशन और लेके आऊँगा, सो that आपकी जो कंप्लीट ऑर्गेनिक की रिएक्शंस हैं वो आपको याद हो सके। तो जो भी क्वेश्चन मैंने आज करवाए हैं आपको, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन नोट कर लो इसको, जिन स्टूडेंट्स को स्क्रीनशॉट लेना ले लो इसका। ये पहला क्वेश्चन है, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है ना, यहाँ से स्टार्ट हुआ, फिर नेक्स्ट पार्ट ये वाला, फिर ये वाला पार्ट, और फिर ये वाला पार्ट, और फिर ये वाला पार्ट। ठीक है, आप वीडियो को धीरे करके इनके स्क्रीनशॉट ले लेना। ठीक है, उसके बाद देखो खुद से ट्राई करना ये सारे क्वेश्चन को, क्या आपको इतनी रिएक्शन याद है ऑर्गेनिक की। ठीक है, जितनी भी आपकी बुक्स में रिएक्शन दी होती है सभी को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। तो इस टाइप से मैंने अपने क्वेश्चंस को फ्रेम किया था कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स की क्या हो सके, मिनिमम टाइम के अंदर रिवीजन हो सके। तो जो भी स्टूडेंट, ठीक है ना, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं htet के लिए, ठीक है, वो हमारी ऐप डाउनलोड कर लें। ऐप का नाम है chemistry A to Z. तो जो भी स्टूडेंट किसी भी पीजीटी कोर्स के लिए ये chemistry की प्रेपरेशन करना चाहते हैं, वो chemistry A to Z app को क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको ये वीडियो रिवीजन के लिए कैसा रहा, इसका भी आप फीडबैक कमेंट सेक्शन के अंदर दे सकते हो। Thank you for watching this video.